नमस्कार नमो गुद्धाय जैवीन जैपेरियार साथियो जागोपंच में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत जागोपंच नित्ति की भाती आपके लेकर आता है बड़ा ही महत्पूर्ण वीडियो जो आपके अंद्विश्वास और पाखन को काफूर कर देगा तो साथियो इसी क्रम में आज हम लेके आए हैं आपके सामने बड़ा ही महत्पूर्ण वीडियो जिसका सिर्षक है सच्ची रामायन इस सच्ची रामायन को लिखने वाले जो महापुरोधा थे वो हमारे पेरियार ईवी रामास्वामी थे उन्होंने ट्रू रामायना के नाम स लिखी थी और इसका हिंदे अन्वाद पेरियार ललाई सिंग्यादों ने यानि हमारे दो पेरियारों ने मिलकर हमारे समाज को जागरित करने के लिए बहुत बड़ा आंदोलन किया और समाज को जागरित करने के लिए पेरियार ललाई सिंग्यादों जी ने तो अपनी की पूरी के पूरी शंपत्ति ही लगा दी जो कि हमारे समाज के लिए एक बहुत बड़ा आदर्श है तो साथियो इस पुस्तक का हम लोगों को लाब लेना चाहिए इस पुस्तक को उन्होंने बहुत अध्यान करने के बाद लिखा दोनों पेरियारों ने तो ये हमारे समाज के लिए एक mile stone साबित हो सकती है मिल का पत्थर साबित हो सकती है अंदविश्वास और पाकण भगाने के लिए तो साथियो आएए चलते हैं पुस्तक के उन पर जहां पर हमें यह ज्यात होता है कि हमारे बीच में ग्रंथों अलोकिक पुस्तकों ने किस प्रकार अंद मिश्वास और पार्खन परोसा है उस पे एक सर्शनी निगाहा डालते हैं और दूसरी बात आज जो सबसे बड़ा पात्र है वह जो यू कहें कि हम जिसकी वज़ा स पूरी की पूरी रामायन की रची गई आज हम उस पात्र की चर्चा कर रही है यानि जहां से उद्गम हुआ था तो सबसे पहले हम चलते हैं उद्गम अस्थल पर तो उद्गम अस्थल क्या है दशरत यानि बालमी की का जो पात्र है दशरत उसकी जो कथा है वह आज मैं आ आईए चलते हैं समय न गमाते हुए पुस्तक की ओर। पुस्तक क्या कह रही है यग्य के पस्चात हमें दसरत के द्वारा राम राज्या विशे की तैयारी की ओर द्रिष्ट डालनी होगी। इन सम्बंधित अध्याय में राजा दसरत की इस्त्रियों, पुत्रों, मंत्रियों और गुर्वों को धर्मा अचरण सम्बंधी नीच्ता का वर्नन किया गया है। साथियों सुरुवात में ही दिखाया गया है कि क्या नीच्ता थी, क्या उनके ब्यवहार थे, यह स्वेस्ट है। तो साथियों देखते हैं कि क्या आगे, नमबर एक, कई-कई से ब्याह करने के पहले, दसरत ने उससे प्रतिज्या की, कि उससे उत्पन्ध पुत्र को अयोध्या की राजगत्धी दी जाएगी। कुछ कथाओं में वरणन किया गया है कि ब्याह के समय दसरत ने अपना राज कई-कई को सौंग दिया था और दसरत उसका प्रतिनिधी मात्र होकर शासन करता था। डाक्टर नमबर दो, डाक्टर सोम सुद्रा वेरी वरेथियर में बी-ल की अपनी पुस्तक कह कही की सुद्धता और दसरत की निच्टा में मौलिक कथाका की कलाई खोली गई है। राजा दसरत के अनूक्त प्रभाव से राम और उसकी मा कौशल्या अनिभिग्य थी। ब्रिध राजा ने राम को प्रकट रूप से बता दिया था कि राम राज्य तिलगोसों के समय कैकई के पुत्र भारत का अपने नाना के घर चला जाना सुब संकेत है। दसरत ने भारत को उसके राज्य दिकार से चुट रखने की नीश्ता पुर्ण उद्यसे से उसे उसके नाना के यहां दस वर्स तक रखा। अयुद्याकान अध्याय 14 देखी यहां पर शाक्षियों का बहुत ही शाक्षियों का बहुत ही ध्यान रखा गया है तो आप इस चीज़ों गौर करिएगा कि लोग बोलते हैं कि पेरियार जी ने गलत लिखा है लेकिन गलत अगर होता तो निश्चित तौर पर वह स्तथ्य परक न होता साक्ष सुसंगत साक्षियों के साथ ना होता तो यहां पर जब अध्याय का नाम और स्लोक का भी नाम तक दिया गया है तो मैं नहीं समझता कि यह गलत हो सकता है और गलत होता तो हमारा जो भारत का कानून है हमारे जो भारत के जज़ हैं जो हमारे मान्य ज़ज हैं जिन्होंने इस पर पाइचत इस पुस्तक को बरी किया है तो वो बरी न कर दे तो आएए चलते हैं आगे क्या कह रही पुस्तक तो आयोध्या में बिना कभी वापिस आए दस वर्स के दिरकाल तक भरत को अपने नाना के यहां रहने की कोई आकस्मिक अवशक्ता नहीं थी क्योंकि वो रजवाड़ा था रजवाड़े में कहां भई जैसे कमजोर होता है माय का तो वहां नहीं भेजते और अगर साफुराल कमजोर होता है तो लोग माय के अपने बच्चों को भेज देते हैं यह हो सकता है लेकिन दोनों रजवाड़े हैं तो दर्दस वर्स तक प्रिशे में बालमी की लिखते हैं कि दसरत ने अपनी पूर्ण सुनियोजित योजना के अनुसार भारत को अपने नाना के यहां भेज दिया था। भारत का अयोध्या राजधानी में सीग्र उपस्ति थी उसे अयोध्या निवासियों की सहानबूती प्राप्त करने में असमर्थ बना देती। कि नहीं यह बहुत गलत कर रहा है। तो शातिर मत पहले से तैयारी कर रखी थी कि राम का राजय विशेख करना है और उसे बिदा कर दो। तो यह मंसा थी तभी ऐसा किया गया था। तो आए और देखते हैं क्या लिख रहे हैं एक दिन पूर्विही दसरत ने अगले दिन राम राजय विशेख की जूठी घोशना कर दी। यद भी मंत्री वसेष्टवा अन्य गुरुजन भली भाती और इस पस्टत्या जानते थे कि भरत राजय गद्दी का उत्त्रा लिकारी है। यानि कि वहां पर जितने थे सभी जानते थे। और यहां पर तो भी चतुर्द भूर्त हुआ ठग लोग राम को गद्दी देने की मिध्या हामी भर रहे थे। सभी जानते थे। लेकिन वो कह रहे थे जब वचन दिया था तो भरत से धोका क्यों हो रहा था। यही इस पस्ट है यहां पर और वहां पर जो मंत्री गण थे जो जिसे बोलते हैं राज पु रही कहा गया है रगुकूल रीत सदा चली आई प्राण जाए पर वचन न जाई लेकिन यह वही रगुकूल की रीत यहां पर आप सभी को सपश्ट हो रही होगी। वो जो उन्होंने वचन दिया था कई कई को आपके बेटे को मैं राज खा उत्रादिकारी बनाऊंगा उस सभी जानते थे कि भरत ही असली उत्रादिकारी है और उसे भेज दिया गया उसके बाद ये सभी लोग तैयार थे तो इसका ये रगुकूल रीत थी या ये दोगला पंथा यही सपश्ट किया है लेखक ने तो राम को दिखाया है वचन बद्दता और दसरत को दिखाया है फिसलते हुए तो क्या यही रगुकूल रीत है यही इसपश्ट करना चाहते हैं लेखक वह हमें आपको इसपश्ट सामने दे रहा हूँ उधारन के साथ क्योंकि उधारन बहुत जरूरी है जब तक लोग कहते है ना प्रान जाई उपर वचन न जाई तो यहां वचन जा र रगुकूल रीत केवल डायलॉग बनाया गया है उसका धरातल पे कोई अस्तित्व नहीं है तो आगे राम की माता कोशिल्या भी अपने देवी देवता को मनाया करती थी कि मेरे पुतर राम को राजगर्दी मिले देखिए यहां पर रगुकूल रीत से किसी को मतलब नहीं था कोई मतलब नहीं था केवल केवल एन केवल प्रकेरेंड राम को कुर्शी में बैठाना था पुरोहितों और पंडितों को सूचना था उनके प्रामर्ज के बिना और कई-कई जनक भरत यहुं सत्रुगन आदि को बिना आमंत्रित किये दसरत ने रास्तिलक का प्रबंध क कर दिया अयोध्याकान प्रथम अध्याय दसरत ने राम से गुपतुरूप से कहा था कि यदि भरत के लौट आने के पहले भरत की अनुपस्थिती में ही भरत के लिए राजय तिलकियों सो अस्तगित कर देने की सितिय उत्पन हुई तो मैं दसरत इस बात की बिना किसी विर पहले हो जावेगा उसे स्विकार कर लेगा यानि कि जो पहले है वो स्विकार कर लेगा वो मान जाएगा कि नहीं अब हो रहा है तो होने दो कोई बात नहीं ये अयोध्याकान चौदा अध्याय कैकई ने हट किया कि उसका पुत्र राजा बनाया जाए इसकी सुरक्षा का विश्वास दिलाने के लिए राम को बनवास दिया जाए तो दशरत उसे मनाने के लिए उसके पैरों पे गिर पड़ा, उससे प्रात्ना करने लगा कि मैं तुम्हारी इच्छानुजार कोई भी तुझ तमकार करने के लिए तैयार हूँ, राम को बनवास भेजने का हटना करो अयोद्ध्याकान बाराः अध्याए बताइए अपने वचन को समाप्त करा अपने वचन को किल कर रहा है यानि जो रेज रीद चली आई थी प्राण जाए पर वचन न जाई अपने वचन को खतम कर रहा था और अपनी लिपसा को, अपने लालच को, राम के प्रति प्रेम को बरकरार रखने के लिए अपनी पतनी के तलोए में गिर पड़ा अब देखिए यहाँ पर उनके पैरों में गिर पड़ा यह स्थिती आपको दिखाती है कि यह रगुकुल रीती वाले कितने वचनवद होते हैं अपने वचनों के प्रति यह सूसपस्ट होता है आगे चलते हैं, नहीं तो जगर एक ही इसे पे ज़्यादा लंबा थोड़ा खीचे कि तो वीडियो बहुत बड़ा होगा तो आईए आगले पॉइंट में चलते हैं, दसरत ने कैकाई से कहा कि तुमने कोई, तुमने पूर्व आयोजित सभी प्रयात्र बिफल कर दिये उसने इस संबन्द में कैकाई से एक सब्द भी नहीं कहा, राम मेरा प्रथम पुत्र होने के कारण राजगर्दी का वही वास्त्विक उत्रादिकारी है जब अंत में दसरत ने राम को अपने पास बुलाया, उसके कानों में चुपके से कहा मेरा कोई बस न चल सकने के दुस्परिणाम सुरूप, मैं भारत भरत को राज तिलट करने को तयार हूँ अता तुम्हारे उपर कोई बंधन नहीं है, तो मुझे गद्दी से उतार कर अयोध्या के राजा हो सकते हो सभी प्रयत्र निस्भल हो चुकने के पस्चाद दसरत ने सुमंद्र को आग्या दी कि कोशागार का संपूर्ण धन खत्तियों का अनाज, खत्तियों का यानि जो वहां पर श्टोर में अनाज रखा हुआ था, ब्यापारी प्रजावा ब्यस्याएं, राम के साथ, वन को भीजवाने का प्रबंध करो, अध्याय कांड जो यह है अध्याय चाथिस का, बालकांड का चाथिसों का, तो यहां पर सूश-फष्ट किया गया है कि राम को बनवाज जब भेज रहे थे तो हम व्यवस्था क्या क्या कर रहे थे सारे व्यापारी सारा अनाज और सारी वेश्याएं ये क्या एक मर्यादा पुर्शोत्म राम की पिता हो सकते हैं जो राम आज हमारे समाज में आदर्स के रूप में प्रस्तुत है ये और वो राम दोनों में बहुत अंतर है बालमीकी के राम में और आज के राम में बहुत अंतर है और बालमीकी के राम आज का राम नहीं हो सकता ये पक्की बात है और अगर होता तो निश्चित तोर पर ये जो लिखा है ना बालमीकी की रमायन में वो स्वयम बालमीकी की रमायन को चला देता अपने एक बांड छोड़के अपनी एक सक्ति छोड़के क्योंकि इस तरह की बातें अगर लिखी गई है रमायन में बालमीकी की तो निश्चित और पर राम का चरित्र हनन भी किया गया है तो आई ये चलते हैं क्या फिर लिखते हैं कहीं ने इस पर भी आपत्ति प्रकट की और विवादास पतर्क उपस्तित करते हुए दसरत को असमंजस में डाल दिया कि तुम केवल देश चाहते हो ना कि उसकी संपूर्ण संपत्ति अ संपत्ति राम को दे देंगे बन में ले जाने के लिए और रखाली रजबाड़े का धाचा वो किला देंगे भरत को राज करने के लिए रगुकूलरीत सदा चली आई प्रान जाए पर भचन जाई कितना चरित्रास होता है ये आप सभी को सूस पष्ट हो रहा है केवल केव महिमा मंडन करने के लिए और अपनी उचता और स्रिष्टा को सिद्ध करने के लिए ये डायलॉग बनाए गए इनका धरातल पर कोई अस्तित तो नहीं है और नहीं यह ग्राहय है तो आगे चलते हैं राम और सीता को वनवास भेजने के कारण घवड़ा कर दसरत ने कह कही क लक्षमर को बनवास भेजने में कोई बेचाइनी नहीं हुई लक्षमर की इस तरी का कोई वर्णन नहीं है स्वर्गिये स्री सी आर स्री निवास अयंगर ने सर 1925 इस भी में प्रकासित बालमी की रमायन का जो संस्कृत बालमी की रमायन का जो संस्कृत में से तमिल भासा म अनुवाद अयोध्या कांड पर टिर्पणी नमक पुस्तक के द्यूतिय एडिशन में लिखा है कि दसरत स्वात्म घाती था दसरत कौन था स्वात्म घाती दसरत ने सुमित्र और कई-कई के कार्यों पर हस्ताक्षर कर दिये थे लेखक ने दसरत पर बीस दोशारोपन किये है यहीं जो लेखक है उसने दसरत पर बीस दोशारोपन किये हैं और मैं यहीं बीस दोशारोपन खतम करके यह वीडियो खतम करूँगा पहला दसरत ने बिना विचार किये कैकई को दो वर्दान देने की भूल की, कैकई के बीवाह करने के पूर्व दसरत ने अपने उससे उत्पन पुत्र को राजगदी देने की भूल की, साथ वर्ष का दीर्ग समय ब्यतीत कर चुकने के पश्चाद भी अपने पशुवत विचारों का दास बने रहने के दुश्परिणाम सोरूप, अपनी पर्थम इस्तरी कौशल्या तथा दुट्य इस्तरी शुमित्रा के साथ वह बेवहार न कर सका, जिसकी वह अधिकारनी थी अब आप यहां पे गौर करिएगा, क्योंकि भीडियो लंबा न हो, इसलिए केवल केवल मैं पुस्तक के मूल अलसों को आप तक पहुचा रहा हूँ, कैकई के दिये गए मुर्षतापूर्ण वचनों से, उसने कैकई को खुसामत कराई, अपनी प्रज्या के समक्षत राम क प्रज्या या प्रज्या नहीं, यहां तोड़ा मिस्टिक है, यहां अपनी प्रज्या के समक्षत राम को राज दिलग करने की भोषना कैकई वा उसको पिता को दिये गए मुर्षनों का उलंगन है, कैकई की सुछा नुसार उसे दिये गए वर्दानों के फल्सो रूप रा अपनी पून भोषना से वै निरास हो गया, इन पापों ने दसरत द्वारा भरत को राजगद्दी देने के असंभव वचनों को निरस्थ कर दिया, वसिष्ट ने परामर्ष दिया कि एक शुआ को वंसिये परंपरा नुसार परिवार के जेष्ट पुत्र को राजगद्द मिलनी चाहिए, किन्तु कैकई के प्रेम में पागल दसरत ने उस परामर्ष को लाग की ठोकर मार कर अलग कर दिया, दसरत को अपनी मुर्खता का प्रयाशित करना तथा कुछ मूल ले चुकाना चाहिए था, किन्तु उल्टे उसने कैकई को श्राब दे दिया, वह भूल गय कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ, तथा मेरी सिती क्या है, और कैकई के पैरों में गिर पड़ा, यानि अपने वचन को जो रगुकुल रीत का वचन था, उसे किल करने के लिए, खतम करने के लिए, वह कैकई के पैरों में गिर पड़ा, यानि अपनी पूरी आनमान मर्यादा के निवल एक लोग के कारण वो खतम कर वैठा तो आगे चलते हैं सुमंत्र और वसिष्ट जो दसरत के वचनों से ऑवगत थे कहए कहीं ये प्रति किये गए वचनों की और संखेत कर सकते थे दसरत को सचेत कर सकते थे राम को राज गद्धी ना देने का प्रामर्श दे सकते थे किन्तु उन्होंने ऐसा नहीं किया वसिष्ट ने जो कि भविश वक्ता थे राम राज तिल्गोसों के सुब अउसर को सिगरता से निश्चे कर दिया यदिपी वह भली भाद जानता था कि यह योजना निश्फल हो जाएगी कह कही अपना न्याय संगत स्वत्व एवं अधिकार मांगती थी किन्तु सिधार्थ सुमंत्रवा वसिष्ट उसे विपरीत परामर्श देने उसके पास दोड़ गए इस पर निश्फल प्रयास निश्फल होने पर उन्होंने उसे फटकारा तो आप सब ही यह समझ सकते हैं कि किस प्रकार राजा दसरत का चरित्र था और राजा दसरत किस प्रकार अपने ही बच्चों में एक को जादा मान सम्मान दूसरे को कम और इसी मान सम्मान के कारण उन्होंने अपने पूत्र जो की बहुत ही होनहार थी कहानी के अनुशार उसे राज से अलग करने के लिए कितना बड़ा सड़यंत्र किया यह आप सभी के सामने है और जिसे हम कहते हैं कि रगुकुल रीत सदा चली आई प्राण जाए पर वचन जाई यहां पर उनका वचन चला गया और वचन जाने के बाद वह उसे त्याग कर अपने वचन को कह कही के पर चरणों में गिर कर याचना कर रहे थे और यही याचना क्या सिद करती है यह अलौकिक पुस्तक है यह अलौकिक चीजे हैं यही आप सभी को बताने के लिए सुनाने के लिए हमारे इन पेरियारों ने मेहनत की किस तरह आपको गुमराह किया गया है तो साथियो आज की यह वीडियो आपको कैसे लगी की राजा के जो वचन थे राजा दसरत के जो वचन थे वो जो रगुकुल रीद थी वो कैसे समाप्त रुई कैसे एक नारी के चरणों में दास बन गई कैसे उन्होंने उसे त्याग दिया आपको कैसा लगा अच्छा लगा हो तो लाइक करें और जो हमारे नए साथी यहां तक देखते हुए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन की घंटी दवाले जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक हो जाए कि सब्सक्राइब की अगले भा